नमस्कार दोस्तों, मैं सुनील वशिष्ठ, वैदिक एस्ट्रोलॉजर और ज्योतिष अध्यापक। मित्रों, जैसा कि आप जानते ही हैं, इस समय पाकिस्तान में राजनीतिक उथल पुथल हो रही है। इमरान खान के सामने अविश्वास प्रस्ताव लाया गया है और वो इसका सामना कर रहे हैं। क्या इमरान खान रहेंगे प्रधानमंत्री पाकिस्तान के या उन्हें होगा जाना? इन सब बातों का आंसर जानने के लिए हमारे पास सबसे अच्छा माध्यम है, वो है ज्योतिष। ज्योतिष में जन्म पत्री की विवेचना। आज जन्म पत्री विवेचना में हम ले रहे हैं इमरान खान की जन्म पत्रिका को। आइए चलते हैं इमरान खान की जन्म पत्रिका पर, यानी कि जन्म कुंडली पर। इनका जन्म है पाँच अक्टूबर उन्नीस सौ बावन और समय है छह बजकर के पैंतालीस मिनट सुबह का। जन्म स्थान है लाहौर, पंजाब में, पाकिस्तान। ये उनका बर्थ डिटेल है। अगर इमरान खान की जन्म पत्रिका को ध्यान से देखें तो समझ में आता है कि इनकी कन्या लगन की कुंडली है और लगन का स्वामी बुध लगन स्थान पर ही बैठा हुआ है। जैसा कि पहले भी आपको बताया गया है, जब भी लगन का स्वामी लग्नेश लगन स्थान पर ही विराजमान होता है तो लग्नाधिपति योग बनता है। लग्नाधिपति योग के साथ ये बने हुए हैं पंचम भाव के स्वामी शनिदेव, यानी कि बुध और शनि एक साथ आ गए हैं। ये भी पहले भाव में ही है और इससे बनता है लक्ष्मी नारायण योग। मित्रों, लक्ष्मी नारायण योग कैसे बनता है? जब भी केंद्र का स्वामी ग्रह और त्रिकोण का स्वामी ग्रह केंद्र स्थान पर विराजमान होते हैं तो वो बनता है लक्ष्मी नारायण योग। वैसे तो केंद्र स्थान में बनने वाला लक्ष्मी नारायण योग काफी शक्तिशाली होता है। लक्ष्मी यानी कि धन, वैभव, संपन्नता, ऐश्वर्य और नारायण यानी शक्तिशाली, पावर, अथॉरिटी, ये दोनों शक्तियों को मिलाकर के लक्ष्मी नारायण योग बनता है। ऐसे जातक के पास जीवन में किसी प्रकार की कोई कमी नहीं रहती। जैसा कि हम जानते हैं, इमरान खान का जन्म एक सुखी और संपन्न परिवार में हुआ। उनके पिताजी भी नामी गिरामी व्यक्ति थे, धन की घर में कोई किसी प्रकार की कमी नहीं थी। इनके पूर्वजों का संबंध राजा शेरशाह सूरी के साथ भी बताया जाता है, यानी कि खानदानी रईस भी आप इन्हें कह सकते हो। इनका बचपन जो बीता वो बहुत खुशी में और धनाढ्य स्थिति में ही बीता है।
उनकी जन्म पत्रिका में सेकंड हाउस में विराजमान शुक्र ग्रह इस बात को बता रहा है। जब भी सेकंड हाउस का लॉर्ड सेकंड में ही बैठता है, वो भी शुभ ग्रह बन करके, तो धन के लिए बहुत ही उत्तम होता है। दूसरे भाव से हम कुटुंब को देखते हैं, दूसरे भाव से हम धन को देखते हैं और दूसरे भाव से हम वाणी को देखते हैं। यहाँ पर यदि चंद्रमा, शुक्र या गुरु जैसे शुभ ग्रह आ जाए तो व्यक्ति को धन की किसी प्रकार से कोई कमी नहीं होती है। उसके जीवन में धन सहज भाव से, सहज गति से आता है। इसी प्रकार से अगर हम तीसरे भाव की स्थिति को देखें तो तीसरे भाव का स्वामी मंगल है। मंगल जो है इनकी जन्म पत्रिका के चौथे भाव में बैठा है। ये चौथा भाव जो होता है तीसरे भाव का वृद्धि भाव होता है, अर्थात तीसरे का स्वामी चौथे में बैठे तो तीसरे भाव के गुणों में वृद्धि हो जाती है। तीसरे भाव से हम देखते हैं खेल कूद, पराक्रम, शक्ति, सामर्थ्य, शरीर का स्टेमिना। और जैसा कि आप सभी जानते हैं, इमरान खान नामी गिरामी क्रिकेटर रहे हैं। ये वही क्रिकेटर है जिनकी कैप्टनसी में कैप्टनशिप में इन्होंने पाकिस्तान ने एक वर्ल्ड कप भी जीता है। जी हाँ, ये ऑलराउंडर खिलाड़ी रहे हैं। ये बहुत अच्छे बैट्समैन भी हैं, बहुत अच्छे बॉलर भी हैं और क्रिकेट के खेल में हर प्रकार के रोल को ढंग से निभा सकते हैं। अपने समय में इन्होंने बहुत अच्छा क्रिकेट खेला और पाकिस्तान का नाम ऊंचाइयों पर लेकर के गए। विदेशों में बहुत बार गए, विदेशी यात्रा इन्होंने बहुत की है। तो ये सब चीजें तीसरे भाव से भी देखी जाती हैं। चतुर्थ भाव, चतुर्थ भाव का स्वामी गुरु है और गुरु इनकी जन्म पत्रिका में और चौथे भाव के स्वामी गुरु हैं। गुरु इनकी जन्म पत्रिका में अष्टम भाव में विराजमान है, वो भी चंद्र ग्रह के साथ। जी हाँ, चंद्र ग्रह ग्यारहवें भाव के स्वामी हुए। ग्यारहवां भाव जिसे हम फुलफिलमेंट ऑफ डिजायर का हाउस भी कहते हैं। जब भी फोर्थ हाउस का लॉर्ड और एकादश भाव का स्वामी कुंभ लगन में यदि एक साथ हो जाए तो प्रॉपर्टी, एसेट, लग्जरी का सुख जीवन में बहुत होता है। ऐसे लोगों के पास प्रॉपर्टी बहुत ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है और उन्हें इन जमीन, जायदाद, प्रॉपर्टी, एसेट्स, इन सब चीज़ों में कभी भी कोई दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ता है।
अब चलते हैं पंचम भाव पर। पांचवा भाव जिसमें कि राहु ग्रह विराजमान है और पंचम भाव के स्वामी हुए शनिदेव। शनि पंचम भाव का स्वामी होकर के फर्स्ट हाउस में विराजमान है और पंचम भाव से हम देखते हैं प्रेम और पब्लिक डीलिंग, आकस्मिक धन प्राप्ति का योग। ये पंचम भाव का ग्रह जब भी लगन पर बैठ जाता है तो ये पंचम भाव के से आने वाली चीजों की अधिकता को दिखाता है। पर जैसे ही राहु पंचम भाव में बैठे और पंचमेश अच्छी मजबूत स्थिति में हो जाए तो ऐसे कई बार लोगों के जीवन में मल्टीपल अफेयर्स का योग बनता है। इसलिए इमरान खान के बहुत ज्यादा अफेयर हुए हैं। लोग यहाँ तक कहते हैं, कुछ लोग तो इन्हें प्ले बॉय का नाम भी दे चुके हैं कि इनके समय समय पर कई देशों में अलग अलग समय पर संबंध बने हैं और वो संबंध टूटे हैं। अब हम चलते हैं छठे भाव पर। छठे भाव के स्वामी लगन पे हैं। छठे भाव का स्वामी का लगन पर बैठना वो अच्छा नहीं माना जाता। हमेशा ध्यान रखिए, द्विस्वभाव लग्नों में ये ऐसी स्थिति आती है जब एक भाव बहुत अच्छा होता है और एक भाव में नेगेटिविटी होती है, तो खास करके बुध के लग्नों में ये सिचुएशन आती है। जैसे पंचम भाव का जो रिजल्ट आएंगे वो अच्छे होते हैं, पर छठे भाव के रिजल्ट उसी ग्रह के द्वारा दिए जाते हैं, परंतु वो काफी नकारात्मक माने जाते हैं। इसी प्रकार से सप्तम भाव को अगर हम देखें तो सप्तम भाव के स्वामी गुरुदेव बृहस्पति हैं और गुरुदेव बृहस्पति सप्तम भाव के स्वामी होकर के अष्टम स्थान पर विराजमान है, परंतु ये बात अच्छी नहीं है। सप्तम का स्वामी यदि अष्टम भाव में चला जाए तो ये मैरिज के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं माना जाता है। यही कारण है कि इनके जीवन में तीन विवाह हुए, दो शादियों में डिवोर्स हो गया। इस समय ये जिनके साथ रह रहे हैं वो तीसरी शादी है। जी हाँ, इमरान खान ने तीसरी शादी की। यदि हम इस कुंडली का सूक्ष्म अध्ययन करें तो पाएंगे ये सभी चीजें इनकी कुंडली में बड़े आराम से दिखाई दे रही हैं। अब चलते हैं अष्टम भाव में। अष्टम भाव के स्वामी मंगल जो कि फोर्थ हाउस में बैठे हैं, वो अपने से नवम है। अष्टम का नवम में बैठना बहुत अच्छा है, उनकी आयु लंबी इनको प्राप्त होगी, अच्छी आयु प्राप्त होगी। साथ में देखने वाली बात यह है, इनकी कुंडली में गुरु और चंद्रमा अष्टम भाव में एक साथ बैठे हैं और शुक्र ग्रह के द्वारा दृष्ट है। जी, यदि हम चंद्र कुंडली बनाएं तो इनके लगन स्थान पर ही गज केसरी योग बन जाता है और गज केसरी योग दिखाता है कि ऐसा व्यक्ति खानदानी रईस होता है और अपने जीवन में बहुत नेम फेम प्राप्त करता है, जो कि इमरान खान ने किया भी। इमरान खान एक खिलाड़ी से लेकर के राजनीति में सर्वोच्च पद प्रधानमंत्री पद तक पहुंच। इसमें गज केसरी योग का बहुत बड़ा सपोर्ट है। अब चलते हैं नवम भाव पर। नवम भाव जो है भाग्य का भाव होता है और नवम भाव का स्वामी शुक्र स्वग्रही होकर के सेकंड हाउस में है, तो भाग्य से तो ये काफी उज्जवल इनका भविष्य रहा है। जीवन में काफी जो चाहा वो इन्हें प्राप्त हुआ है। अब चलते हैं दसम भाव पर। दसम भाव के स्वामी बुध है जो कि लगन स्थान में शनि ग्रह के साथ बैठे हैं। जब भी ऐसी सिचुएशन बनती है तो इंसान जिस भी क्षेत्र में अपना पांव रखता है उसी क्षेत्र में बहुत कामयाबी हासिल करता है। जब इमरान खान खेलते थे तो खेलते खेलते इंटरनेशनल खिलाड़ी तक पहुंचे और जब राजनीति में कदम रखा तो प्रधानमंत्री पद तक पहुंचे। ये इनकी कुंडली की स्ट्रेंथ है। ग्यारहवें भाव का स्वामी चंद्रमा जो कि गुरु के साथ अष्टम भाव में बैठा हुआ है, देखे तो हम वो अपने से दसम स्थान पर बैठा है। कोई भी भाव का अधिपति जब अपने भाव से दसम स्थान में बैठता है तो बहुत मजबूत और अच्छा माना जाता है कि ये दिखाता है कि ऐसा व्यक्ति जीवन में जो भी चाहता है प्राप्त कर ही लेता है, क्योंकि ग्यारहवां भाव वैसे भी फुलफिलमेंट ऑफ डिजायर का है। अब चलते हैं बारहवें भाव पर। बारहवें भाव का स्वामी है सूर्य जो कि लगन स्थान पर बैठे हैं। बारहवें भाव से हम विदेश यात्राएं, विदेश से संबंध देखते हैं जो कि बहुत ही अच्छे हैं इमरान खान की कुंडली में। ये एक छोटा सा विश्लेषण था इमरान खान की कुंडली का। पर कहते हैं जब तक आप नवमांश कुंडली का अध्ययन ना कर लो तो पूर्णता प्राप्त नहीं हो सकती। इसलिए मित्रों, जब भी आप किसी भी व्यक्ति की कुंडली को देखें तो उसके साथ साथ आप नवमांश कुंडली को देखना ना भूलें। जब भी आपने ग्रहों की ग्रहों के बलाबल को देखना हो तो डी वन के साथ साथ डी नाइन में उन ग्रहों की स्थिति को जरूर देखो। जैसे कि यहाँ पर मैं कहना चाहता हूं आप लोगों को कि जैसे अगर हम नवमांश कुंडली में देख रहे हैं तो आइए ले चलता हूं आपको नवमांशा की तरफ। नवमांश में कर्क लगन है, गलत, नवमांश में कन्या लगन है और कन्या लगन डी वन में है। इसे कहा जाता है लगन का वर्गोत्तम होना। लगन का वर्गोत्तम होना भी एक प्रकार का राजयोग है। इससे आयु भी लंबी होती है और व्यक्ति का व्यक्तित्व बहुत शानदार होता है, क्योंकि जो भी ग्रह या भाव लगनों में उत्तम माना जाता है वो भाव अपने बहुत अच्छे रिजल्ट्स देता है। लगन को हम ये भी कह सकते हैं कि ये ग्रोथ का माइंडसेट है। ऐसा व्यक्ति जीवन में ऊंचा सोचता है, बड़ा सोचता है और बड़ा ही करता है, और जिसे करने में वो कामयाब भी हो जाता है।
परंतु यहाँ पर एक दोष भी आ रहा है कि राहु विराजमान है। लगन पर राहु काफी हद तक कंफ्यूजन दिखाता है और वो ये नहीं समझ पाता कि मेरा सही सही ट्रैक क्या है। यही इमरान खान के साथ हुआ। इमरान खान को बहुत जोरों शोरों से प्रधानमंत्री बनाया गया। जैसे ही वो प्रधानमंत्री बनते हैं अपनी दिशा भटक जाते हैं और उन्हें समझ में नहीं आता मुझे वास्तव में क्या करना चाहिए। इसलिए प्रधानमंत्री इमरान खान हर स्थान पर फेल होते हुए प्रतीत होते हैं। ये लगन पर बैठे हुए राहु की खासियत है। वैसे तो राहु को कूटनीति का भी, राजनीति का भी बहुत बड़ा ग्रह कहा जाता है। इस राहु ने ही राजनीति के क्षेत्र में तो इनकी काफी मदद की है, परंतु राहु आपको के सामने बहुत सारी इंफॉर्मेशन को इकट्ठा तो करने में सक्षम है, पर कौन सी इंफॉर्मेशन का सही तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए ये नहीं बता पाता। यहाँ पर देखने वाली बात है कि गुरुदेव बृहस्पति भी चतुर्थ भाव में बैठे हैं, वो भी स्वग्रही होकर के। जी हाँ, ये गुरु ग्रह की ताकत को दिखाता है। गुरु भी यहाँ पर शक्तिशाली होता है। गुरु का शक्तिशाली होना राजनीति में बहुत ही जरूरी है, क्योंकि गुरु को संगठनकर्ता कहा गया है। कोई व्यक्ति किसी को लीडर जब ही मानता है जब उस व्यक्ति का गुरु स्ट्रांग हो, और इमरान खान का गुरु स्ट्रांग है, इसलिए इन्हें मास लीडर भी कहा जाता है। अब देखने वाली बात यह है कि इनका शुक्र छठे भाव में बैठा है। नवमांश कुंडली में यदि किसी व्यक्ति का शुक्र छठे भाव में बैठे तो मैरिज लाइफ में प्रॉब्लम्स तो आती ही है। इसलिए छठे भाव का शुक्र ने यहाँ पर इनके जीवन में दो दो विवाहों को समाप्त करवा दिया। ये विवाह से संबंधित तकलीफों को तो दिखाता ही है। अब चले तो देखें कि केतु यहाँ पर मीन राशि में विराजमान है। मित्रों ध्यान रहे, राहु कन्या राशि का और केतु मीन राशि का बड़े अच्छे होते हैं। ऐसे लोगों को धार्मिकता ऐसे लोगों में कूट कूट करके भरी होती है, इसलिए ये लोग बहुत अच्छे बिलीवर्स भी होते हैं। मंत्र, तंत्र, यंत्र, इन सभी बातों में बिलीव करते हैं। धर्म के रूप में काफी मान्यताएं ये मानते हैं, मतलब ट्रेडिशन को भी फॉलो करते हैं, काफी हद तक प्रयास करते हैं। मंगल इनका अष्टम भाव में स्वग्रही होकर के बैठा है, पर अब मंगल का अष्टम में जाना अच्छा नहीं है। ये मनोबल को भी काफी हद तक कमजोर कर देता है।
अब देखने वाली बात तो ये है कि सूर्य और चंद्रमा दसम में है। मित्रों, यहाँ पर मैं एक आपको सूत्र देता हूँ, डी नाइन चार्ट के दसम भाव में जो भी ग्रह विराजमान हो जाए तो समझिएगा कि वो आपके कैरियर में चार चांद लगा सकता है। यहाँ पर सूर्य नेम, फेम और गवर्नमेंट का भी कारक ग्रह माना जाता है, जो कि दोनों ही चीजें इमरान खान को बहुत मिली और अपने कार्य क्षेत्र में उन्हें सफलता हासिल हुई। यहाँ पर विराजमान जो चंद्रमा है वो भी जीवन में इनको फायदा देता हुआ प्रतीत होता है। चंद्रमा मन सो जायत है। ऐसा व्यक्ति जनता की नब्ज को भी पहचानने में काफी हद तक कामयाब होता है, क्योंकि जनता चंद्रमा ग्रह के द्वारा ही प्रदर्शित की जाती है। अब चलिए देखते हैं, यहाँ पर दो ग्रह, एक शनि ग्रह है और एक बुध ग्रह। दो ग्रह ऐसे हैं जो बारहवें भाव में विराजमान हैं और बारहवां भाव में जो भी ग्रह, खास करके नवमांश कुंडली के बारहवें भाव में जो भी ग्रह विराजमान होता है वो कहीं ना कहीं परेशानियों का कारण भी बनता है। जी हाँ, ये सिचुएशन अच्छी नहीं, ये सिचुएशन अच्छी नहीं मानी जाती है। अब आए थोड़ा सा हम दशाओं पर विश्लेषण करें। इस समय इमरान खान के जीवन में गुरु ग्रह की महादशा चल रही है, जो कि अट्ठाईस सितंबर दो हज़ार पंद्रह से चल रही है। ये अगले सोलह साल तक चलेगी। छह सात साल इनकी महादशा को चलते हुए हो गए हैं। अब हम चलते हैं अंतरदशा पर। अंतरदशा इनके जीवन में बुध ग्रह की चल रही है और अट्ठाईस मई दो हज़ार बीस से बुध की दशा अट्ठाईस मई दो हज़ार बीस से चल रही है। और प्रत्यंतर दशा को देखें तो छह जनवरी दो हज़ार बाईस में गुरु की प्रत्यंतर दशा आई और जो कि छब्बीस अप्रैल दो हज़ार बाईस तक रहेगी। मित्रों, यहाँ पर ध्यान देने योग्य बातें हैं। कन्या लगन में गुरु पाप फल देता है, यानी कि अच्छे परिणाम नहीं देता, जीवन में संकट और मुसीबतें ज्यादा देता है। जो महादशा, जो कि बड़ी दशा होती है, वो गुरु की है और गुरु कन्या लगन वालों के लिए अच्छे परिणाम नहीं देते। बुध ग्रह जो कि योगाकारी ग्रह है, तो योगाकारी ग्रह अच्छा परिणाम देता है, पर यहाँ पर बहुमत फिर से गुरु का हो जाता है, क्योंकि जनवरी दो हज़ार बाईस से अप्रैल दो हज़ार बाईस के बीच में जो प्रत्यंतर जो शुरू हुआ है वो फिर से गुरु का हो गया और गुरु इनकी कुंडली में सबसे ज्यादा खतरनाक ग्रह भी आप इसमें कह सकते हो, इसे आप मारक ग्रह भी कह सकते हो। मारक ग्रह का की प्रत्यंतर दशा, ये दोनों जब एक साथ मिल जाती हैं तो इंसान को मुसीबतों में फंसा जाती है। इस समय जो अविश्वास प्रस्ताव इमरान खान के बारे में लाया गया है, तो ये छब्बीस अप्रैल दो हज़ार बाईस तक इनका समय काफी कटु चल रहा है, काफी संकटों से भरा हुआ है और राजनीति में ये एक बड़ा गेम चेंजर भी हो सकता है। ध्यान रहे, छब्बीस अप्रैल दो हज़ार बाईस तक अगर ये इस अविश्वास प्रस्ताव से बच गए तो आपने ये समझना है तो आपने ये समझना है कि ये अपने पूरे पांच साल पूरे करेंगे। परंतु लगता तो यही है ग्रहों की दशा को देख करके कि इमरान खान जा रहे हैं, वो अविश्वास प्रस्ताव को पास शायद ही कर पाए। मित्रों, ये आज की इमरान खान की जन्म पत्रिका का विश्लेषण था। आपको ये विश्लेषण कैसा लगा आप जरूर कमेंट बॉक्स में लिख करके बताएं और आप अपने विचार बताएं। जरूर लिखिए कमेंट बॉक्स में कि इमरान खान को पाकिस्तान का प्रधानमंत्री बने रहना चाहिए या नहीं, ये बात आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और लाइक करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।